नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel BCS basic physics में। आज के इस वीडियो में देखिए दोस्तों, हम कक्षा 12 का टॉपिक लेकर चल रहे हैं, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। वैसे चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता के बारे में हमने पहले भी देख लिया है, इसकी डेफिनेशन पहले भी पढ़ ली है, बट अब जो मैं आप लोगों को डेफिनेशन बता रहा हूं काफी आसान डेफिनेशन होगी। क्या है देखिए, एक समान चुंबकीय क्षेत्र के अंदर किसी ध्रुव को रख दिया हमने। पहले तो ये दिमाग में एकदम क्लियर कर लीजिए कि चुंबक के अंदर दोनों ध्रुव युग्म में पाए जाते हैं, दोनों ध्रुवों को अलग करना संभव नहीं है। विलगित ध्रुव का अस्तित्व नहीं होता। विलगित का मतलब है एक अकेले ध्रुव का अस्तित्व नहीं होगा, दोनों ध्रुव साथ में पाए जाते हैं। बट हम यहां पर क्या कर रहे हैं दोस्तों, कुछ परिकल्पना करेंगे। आज के इस वीडियो में आप चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की डेफिनेशन देखेंगे ही, साथ में हम एकल ध्रुव, यदि एकल ध्रुव होता तो उसके कारण से कितनी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता उत्पन्न होती, उसके लिए भी व्यंजक यहां पर देखने वाले हैं दोस्तों। पहले हम चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता को यहां पर परिभाषित करेंगे। देखिए, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता किस तरीके से परिभाषित करेंगे कि हमारे पास में चुंबकीय क्षेत्र है और उस चुंबकीय क्षेत्र के अंदर हमने किसी एकल ध्रुव को रख दिया और उस पर जब बल लगेगा, यदि चुंबकीय क्षेत्र के अंदर चुंबकीय ध्रुव रखा हुआ है तो उस पर बल लगेगा दोस्तों, और वो जो बल है प्रति एकांक ध्रुव पर लगने वाला जो बल होता है उसी को ही हम चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कहते हैं। डेफिनेशन समझेंगे कि किसी क्षेत्र में, किसी क्षेत्र में प्रति एकांक, प्रति एकांक ध्रुव प्रबलता वाले, ध्रुव प्रबलता वाले चुंबकीय ध्रुव पर लगने वाला बल, लगने वाला बल चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कहलाता है। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता।
कहलाता है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कहलाता है। देखिए जैसे हम कंसीडर कर लें कि हमारे पास में कोई एम ध्रुव प्रबलता वाला चुंबकीय ध्रुव है किसी क्षेत्र में रखा हुआ है चुंबकीय क्षेत्र में, तो उस पर बल लगेगा और उस बल का जो फॉर्मूला है दोस्तों क्या होगा, हम चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता को हम बी से, बी वेक्टर से रिप्रेजेंट करते हैं, F vector upon small M से हम पुट कर सकते हैं दोस्तों। ध्यान देंगे इधर, ये हमारे पास में इस डेफिनेशन के अकॉर्डिंग फॉर्मूला आ गया है। ये जो एम है वो है चुंबकीय ध्रुव की ध्रुव प्रबलता, चुंबकीय ध्रुव की ध्रुव प्रबलता है ये स्मॉल एम। ये जो एफ है वो है चुंबकीय बल, चुंबकीय ध्रुव पर, चुंबकीय ध्रुव पर लगने वाला, लगने वाला चुंबकीय बल है दोस्तों। तो ये जो बी है, यदि हम इस m को एकांक कर दें, एक एकांक ध्रुव प्रबलता, यदि m की वैल्यू हम एक कर दें तो जो F होगा वही B होगा। ये हमारी डेफिनेशन के अकॉर्डिंग इस फॉर्मूले का हमने निर्माण कर दिया है दोस्तों। अब हम देखेंगे यहाँ पर जो B है चुंबकीय क्षेत्र है, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता एक सदिश राशि होती है। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता एक सदिश राशि होती है। यदि सदिश राशि है तो उसकी दिशा भी होगी, एक सदिश राशि होती है दोस्तों। अब दिशा किधर होगी कि यदि किसी क्षेत्र में हम उत्तरी ध्रुव रख दें तो उत्तरी ध्रुव पर लगने वाले बल की दिशा ही चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होगी। हमारे को जिस भी बिंदु पर चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करनी है उस बिंदु पर अपने दिमाग में ये कंसीडर कर लेंगे, हम मान लेंगे कि यहाँ पर उत्तरी ध्रुव रखा हुआ है, तो उस उत्तरी ध्रुव पर लगने वाले बल की जो दिशा होगी वही चुंबकीय क्षेत्र की दिशा होगी दोस्तों। फिर हम यहाँ पर बात करेंगे कि जो चुंबकीय क्षेत्र है उसका मात्रक क्या होगा, विमा क्या होगी। इधर मैं आपको मात्रक और विमाएं बता रहा हूं। चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक, देखिए दोस्तों, बी वेक्टर का मात्रक वही होगा जो एफ वेक्टर अपॉन एम का मात्रक होगा, एफ वेक्टर अपॉन एम का मात्रक। एफ का जो मात्रक होता है दोस्तों वो होता है न्यूटन और इसका मात्रक होता है एम्पियर इंटू मीटर। तो ये बी चुंबकीय क्षेत्र का मात्रक आ गया है दोस्तों। इसको हम कहते हैं टेस्ला, टी से लिखा जाएगा, कैपिटल टी से इसको रिप्रेजेंट करते हैं दोस्तों। तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का जो मात्रक होता है वो टेस्ला होता है। यदि हम इसको परिभाषित करें कि एकांक ध्रुव प्रबलता वाले चुंबकीय ध्रुव पर लगने वाला बल यदि एक न्यूटन है तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता एक टेस्ला होगी। एक बार देखेंगे दोस्तों, यदि हम m बराबर एक एम्पियर इंटू मीटर कर दें, F इक्वल टू एक न्यूटन कर दें, तो जो B है वो हमारे पास में एक टेस्ला होगा। देखिए डेफिनेशन देखेंगे दोस्तों, एक टेस्ला की प्रति एकांक धनावेश पर बट्टे वाली राशि को हम एक करते हैं इसलिए उसको प्रति एकांक कहेंगे। प्रति एकांक धनावेश कह दीजिए, प्रति एकांक उत्तरी ध्रुव कह दीजिए, उत्तरी ध्रुव चुंबकीय उत्तरी ध्रुव है पर लगने वाला, लगने वाला बल एक न्यूटन हो तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता एक टेस्ला होगी दोस्तों, एक टेस्ला के इक्वल होती है। ये इसकी एक टेस्ला की डेफिनेशन हो गई। बी वेक्टर का सीजीएस पद्धति में मात्रक, सीजीएस पद्धति में मात्रक क्या होगा? सीजीएस पद्धति में चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक होता है दोस्तों गाउस, इसको कैपिटल जी से लिखा जाता है। एक जो टेस्ला होता है दोस्तों दस की घात चार गाउस के इक्वल होगा, दस की घात चार गाउस के इक्वल होता है दोस्तों। अब यहां पर हम चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की विमा की बात करेंगे तो चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की विमा बी वेक्टर की विमा, बी वेक्टर की विमा वही होगी जो एफ अपॉन में एम की विमा होगी। एफ की जो विमा है वो देखिए दोस्तों M one L one T minus two, और ये जो एम है उसका मात्रक एम्पियर इंटू मीटर, तो इसके लिए विमा हो जाएगी ए वन एल वन। यहां से आप देखेंगे एल वन से एल वन कैंसिल हो गया, M one L zero T minus two A minus one चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की विमा आ जाएगी। इसको हम बड़े ब्रैकेट में बंद कर देंगे। अब हम यहाँ पर इस वीडियो में देखेंगे कि एक एकल उत्तरी ध्रुव के कारण से कितना चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है।
दोस्तों अब इस वीडियो में हम आगे देखेंगे एकल चुंबकीय ध्रुव के कारण चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। पहले मैं आपको ये क्लियर कर दूं कि एकल चुंबकीय ध्रुव होता ही नहीं है, एकल चुंबकीय ध्रुव का अस्तित्व नहीं होता है। एकल चुंबकीय ध्रुव कह दें, विलगित चुंबकीय ध्रुव कह दें, तो ऐसा संभव ही नहीं है। दोनों चुंबकीय ध्रुवों को अलग-अलग नहीं किया जा सकता, एकल चुंबकीय ध्रुव का अस्तित्व नहीं होता। तो फिर हम क्यों पढ़ रहे हैं? ये हम परिकल्पना करके पढ़ रहे हैं। देखिए दोस्तों, यदि एकल चुंबकीय ध्रुव होता तो उसके कारण से कितनी चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता उत्पन्न होती। इसके लिए हम यहां पर एक चुंबकीय ध्रुव लेकर चल रहे हैं कि माना ये हमारे पास में कोई चुंबकीय ध्रुव है जिसकी ध्रुव प्रबलता स्मॉल एम है। चुंबकीय ध्रुव है जिसकी ध्रुव प्रबलता स्मॉल एम है, और इस चुंबकीय ध्रुव से ये हमारे पास में कोई चुंबकीय ध्रुव है दोस्तों, और उस चुंबकीय ध्रुव की जो ध्रुव प्रबलता है वो स्मॉल एम है। इस ध्रुव से स्मॉल आर दूरी पर एक बिंदु P स्थित है जहां पर हमारे को चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। बिंदु P पर हमारे को magnetic field intensity find out करनी है। इसके लिए हम बिंदु P पर एक अन्य चुंबकीय ध्रुव प्रेक्षण उत्तरी ध्रुव को मानेंगे कि बिंदु P पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है, तो बिंदु P पर हम एकांक प्रेक्षण उत्तरी ध्रुव हम यहां पर मान लेंगे। देखो केवल हमारे को इतना ही दे रखा है, यहां पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है। यहां पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता इसकी वजह से, इस ध्रुव की वजह से, तो इसके लिए हम यहां पर स्मॉल एम जीरो ध्रुव प्रबलता वाला ध्रुव यहां पर मान लिया, यहां पर मान लिया। तो देखिए दोस्तों, इसके और इसके बीच में प्रतिकर्षण बल लगेगा, बल की डायरेक्शन ये हो जाएगी, बल की डायरेक्शन इधर होगी, और यदि यहां पर ये उत्तरी ध्रुव है तो चुंबकीय क्षेत्र की डायरेक्शन भी उससे दूर की ओर होती है। दोस्तों पहले तो हम कूलाम के नियम से बल की वैल्यू पुट करेंगे। यहां पर कूलाम का नियम हम क्या जानते हैं, चुंबकत्व के लिए कूलाम के नियम से कि दो चुंबकीय ध्रुवों के मध्य लगने वाला बल, देखिए दो चुंबकीय ध्रुवों के मध्य लगने वाला जो बल होता है वो क्या होगा दोस्तों, यहां पर देखेंगे आप, F is equal to होगा, F equal to mu zero upon four pi, mu zero upon four pi m into m zero, M one into M two के स्थान पर एम वन के स्थान पर एम, एम टू के स्थान पर एम नॉट बट्टे में आर स्क्वायर, ये आर केप आ जाएगा। अब इसको हम दे देते हैं इक्वेशन नंबर एक। अब चुंबकीय क्षेत्र की डेफिनेशन से आप देखेंगे, चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की परिभाषा से। अभी हमने चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता की डेफिनेशन दी है, वहां से हमारे पास में B वेक्टर इक्वल टू हम जानते हैं एफ वेक्टर अपॉन में यहाँ पर एम नोट ध्रुव पर लगने वाला बल है ये, इसको हमने दे देंगे समीकरण दो। समीकरण एक को हम समीकरण दो में पुट कर देंगे। समीकरण एक को समीकरण दो में रखने पर दो में रख देंगे, क्या आ जाएगा दोस्तों, B vector equal to one upon में एम नोट तो पड़ा ही है, ये आ जाएगा हमारे पास में mu zero upon four pi M into M naught बट्टे में R square R cap. M naught से एम नोट कैंसिल हो गया। ये हमारे पास में चुंबकीय क्षेत्र की वैल्यू निकल कर आ रही है एकल ध्रुव के कारण से mu zero upon four pi M बट्टे में आर स्क्वायर आर कैप। ये हमारे पास में एकल ध्रुव के कारण से स्मॉल आर दूरी पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक आ गया है दोस्तों। यहां पर इसका यदि हम परिमाण लिखें तो बी वेक्टर बराबर आ जाएगा mu zero upon four pi M बट्टे में आर स्क्वायर। यदि परिमाण लिखें तो एरो का निशान नहीं लगाना है दोस्तों, अब आर के भी इधर नहीं लगाएंगे, ये तो एकांक सदिश केवल दिशा को शो करता है दोस्तों। पहले आप इस वीडियो में देख लेंगे कि जो चुंबकीय क्षेत्र की दिशा है वो सदैव उस दिशा में होती है जिस क्षेत्र में आपको चुंबकीय क्षेत्र की दिशा ज्ञात करनी, वहां पर आप अपने मन में, दिमाग में एक उत्तरी ध्रुव मान लीजिए, उत्तरी ध्रुव पर लगने वाले बल की दिशा ही चुंबकीय क्षेत्र की दिशा को रिप्रेजेंट करेगी दोस्तों। मुझे उम्मीद है ये वीडियो आप लोगों को अच्छे से समझ में आया होगा। इसके ठीक बाद में जो वीडियो आएगा वो किसी चुंबकीय द्विध्रुव के कारण से उसकी अक्ष और निरक्ष पर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक हम यहाँ पर फाइंड आउट करेंगे दोस्तों।